तो कैसे हैं आप सब? मैं हूँ सुनील and आप दिख रहे हमारे चैनल क्लैशिक में सुनील तो यार आज की वीटियो में हम बात करने वाले हैं न्यू टूप्स, न्यू बैरेक्स के बारे में तो यार ये वैरली वीडियो काफिस ज्यादा इंपर्टेंट होने वाली है तो यार बिना टाइम के वाई शूरू करते हैं अवली वीडियो तो यार हम सभी जानते हैं कि यार टाउन हाल 12 का हम सभी बहुत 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 ही ज्यादा बिसबरी से वीट कर रहे थी और फाइनली यार सूपर सेल ने टाउन हाल की पूरी क्लियर निउस दिकलियर कर दी और सब कुछ हो गया बहुत सारे लिक्स भी आगे न्यू डिफेंस के बारे में पता चल गया टाउन हाल की न्यू लेवल्स के बारे में पता चल गया अब सारी चीजे थीर दीरे कलके क्लिय तो यार मैं कुछ बात बता देता हूं कि यार न्यू ट्रूप्स भी आने वाले हैं हम सभी एक्सपेक्ट कर रहे थी कि यार न्यू टाउन हाल आने वाला है तो न्यू ट्रूप्स होने चाहिए और न्यू डिफेंस का भी हमने एक्सपेक्ट किया था और न्यू डिफेंस के तो हमें लीक दिखने को मिल गए बट यार मैं आपको बता देता हूँ कि New Troops का हमने सूचा था तो Supercell यार हमें इस चीज में भी निराशनी करने वाला New Troops भी Clash of Clans भी जरूर Introduce होने वाले हैं तो यार मैं आपको बता देता हूँ कि यार अभी मैं आपको एक स्क्रिंशाट दिखाने वाल हूँ जो की डेवलपर बीस से लिया गया है मतलब यार डेवलपर बीस क्या होता है वो पहले आपको एक मिनट समझा देता हूँ तो यार डेवलपर बीस यार एक ऐसा बीस होता है तो यार इन डेवलपर बीस में क्या होता है कि अपडेट आने से पहले इनको अपडेट दे दिया जाता है इन यूट्यूबर्स को ताकि उस अपडेट में न्यू चीजे न्यू सजेशन्स बता सके कि यह चीज सही नहीं है यह चीज ऐसे हो सकती है तो यार बेसिकली डेवलपर बीस में ऐसी होता है मतलब यह एक मिनट में किसी भी चीज को अपडेड कर सकते हैं कुछ कमांड्स होती हैं जिससे कि यह अपने बीस को एक मिनट में कैसा भी बीस बना सकते हैं पूरा रस्ट बीस से मैक्स बना सकते हैं मैक से बिल्कुल रस्ट डिला सकते हैं तो यार ऐसा ही अपडेट टाउनौल 12 का डेवलपर बीस में दे दिया गया है एंड एक स्क्रिंश दिखा देता हूं सबसे पहले उसी की बाद आप बिलीव करोगे कि न्यू टूप आ रहे हैं तो यार जैसा कि आप स्क्रिंशाट में देख सकते हो कि यार यह एक स्क्रिंशाट लिया गया है डेवलपर बीस में सी और यह है टाउनौल 12 का बीस तो नहीं कह सकते हैं बड़ बीस है तो यहां कुछ बह पॉसिबल यह पर आप यहां पे देख सकते हो कि चार बैरेक्स प्रॉट कीए गए तो यह जह जुब ऍढिक सयी डार को में डार को आणीघ युआ कोता है दो हो अको सकता है यही बन रहे जो न्यूक्षर के बात आपके तो ऐसा कुछ अभी तक देखने को नहीं मिला है कि डार्क अलिक्सर ट्रूप आएगा अब पर कुछ कहा नहीं सकते कि सूपर सेल अब कुछ भी कर सकता है हो सकता है दो न्यू ट्रूप इंट्रडियूस कर दे क्योंकि कुछ नहीं हो सूपर सेल्ड बहुत कुछ interesting कर रहा है पूरा game change होते है जा रहा है दीर दीरे तो यार जो अभी तक तो यही मान के चलो कि जो troop आने वाला है वो एक elixir troop है यार यह काफी अच्छी news है क्योंकि elixir troop है तो यार ज्यादा dark consume भी नहीं होगा आराम से collect हो जाएगा and बहुत मज़ा आने वाला है इस elixir troop के साथ तो यार अब बात कर लेते हैं कि जो maximum troops के levels increase होने वाले उन बारे में तो यार बहुत सारी इसके बारे में भी leaks हैं तो यार इसके बारे में आपको अगली वीडियो में बताऊँगा कि troops के level क्या क्या चेंज हो रहे हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो तक लिए बाए बाए एंड कीप क्लैशिंग विच सुनील